स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में बात करेंगे कि जो भारत के अंदर NGOs हैं, non governmental organisation, non government organisation, गैर सरकारी संगठन, तो अब उनको जो विदेशी जो धन मिल रहा था, जो बाहर से जो उनके पास पैसा आ रहा था, अब वो उनको नहीं मिल पाएगा। क्यों नहीं मिल पाएगा? इसके पीछे सरकार ने इनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया है। उसके पीछे हम रीज़न जानेंगे और इससे क्या प्रभाव पड़ने वाले हैं, इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, जो हमारे देश के जो MHA है, मिनिस्ट्री ऑफ Home Affairs ने जो गैर सरकारी संगठन है यानी NGO हैं, उनको उनका जो foreign contribution regulation act FCRA के तहत जो उनका रजिस्ट्रेशन है वो रद्द कर दिया है। यानी सीधा कहें कि इन NGO को जो रजिस्ट्रेशन दिया गया था उनको कहा है कि भैया तुम्हारा अब ये बंद किया जाता है, अब तुम नहीं ले सकते बाहर से कोई ऐसा। क्लियर। अब यहाँ पर जो इनका FCRA लाइसेंस जो बंद किया गया है, जैसे कि जो गैर सरकारी संगठन है, अब यहाँ ये जो डोनर्स हैं विदेशी धन प्राप्त तो कर पाएंगे नहीं। अब मंत्रालय ने कहा है कि अगर इनको पास इनके पास पैसा दिया जाता है, बाहर से आता है, तो वो जो चीज़ है वो पहले जांच की जाएगी कि गृह मंत्रालय उसकी जांच करेगा कि जांच करने अगर सही पाया जाता है तो ठीक है, नहीं पाया जाता तो ये पकड़ो भैया उनको जिन्होंने ये पैसा भेजा है, ये गलत काम में यूज़ किया जा रहा है। क्लियर यहाँ पे। अब क्या होता था कि पहले जो NGO हुआ, मतलब जो भारत में NGO है या फिर जो भी संगठन है, उनको अगर विदेशी धन प्राप्त करना है तो FCRA की रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है, अनिवार्य। अब यहाँ पर इनका FCRA रजिस्ट्रेशन नहीं रद्द कर दिया गवर्नमेंट ने कि अब तुम ले ही नहीं पाओगे। अब इसके पीछे थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लेते हैं कि क्या हुआ है। अभी क्या हुआ है कि वडोदरा में एक NGO है, उसका F C R A, F C R A registration रद्द किया गया क्योंकि उसके ऊपर ये आरोप लगे थे कि जो हिंदू जो हैं, हिंदू लोगों का जो है वो कन्वर्जन चल रहा है, उनको धर्म में उनका धर्म कन्वर्ट किया जा रहा है। और साथ ही साथ जो CAA के जो हैं सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, जो वहाँ पर जो विरोध हो रहे थे, उन विरोध इन विरोध को मतलब इन इनके लिए प्रोटेस्ट के लिए ये फंडिंग कर रहे थे। क्लियर यहाँ पर। और भी इनके ऊपर बहुत सारे आरोप लगे हैं, यानी गलत गलत चीज़ों में ये अपना पैसा लगा रहे हैं, तो इस करके इसका तो लाइसेंस यहाँ पर रद्द किया गया है। कौन कौन सी हैं इसके अलावा? तो एक तो दो, एक ईसाई गैर संगठन जो है वो तमिलनाडु में है, एक तो न्यू होप फाउंडेशन है कर्नाटक में है, एक होली स्पिरिटेड मिनिस्ट्री है, उसका FCRA रद्द किया गया है। और अभी कुछ दिनों पहले एक F E F A F M I charitable trust का भी FCRA जो है रजिस्ट्रेशन रद्द किया गया है। और कुछ टाइम पहले जब CAA चल रहा था उस कुछ टाइम बाद क्या हुआ एमनिस्टी जो एक NGO है बाहर के, उसको तो भैया बाहर का दरवाज़ा दिखा दिया, उनके सारे बोरिया बिस्तर गवर्नमेंट ने बंद मतलब चकवा के कब भागो यहाँ से, उनका अकाउंट फ्रीज कर दिया था, क्योंकि गवर्नमेंट ने कहा था कि भाई आप अपने सारे हिसाब दीजिए कि आपके पास जो पैसा आ रहा है वो कहाँ पर आ रहा है और आप कितना पैसा कहाँ लगा रहे हो। तो उन्होंने हिसाब दिया नहीं, तो सरकार ने कहा कि चलो भैया यहाँ से चलते बनो, कोई ज़रूरत नहीं है आपकी यहाँ पर। तो वो वहाँ पर गई यहाँ। तो और भी धीरे धीरे करके ये जो है NGO यहाँ से निकल रही हैं, क्योंकि इनके ऊपर गलत ढंग से उस पैसे का यूज़ करने का आरोप लग रहा है। अब एक आती है पूर्व संदर्भ श्रेणी, यानी इनका मतलब ये हुआ कि पहले इनके ऊपर ध्यान रखा जाएगा कि पैसा कहाँ से आ रहा है। इस इस लिस्ट के अंदर 10 ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, यूरोपीय जो डोनर्स हैं उनके ऊपर निगरानी रखी जा रही है। अब इसके बाद क्या होगा, इसके बाद ये होगा कि भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने कहा है अगर यहाँ से कोई भी अगर धन मिल रहा है, यहाँ से कोई भी फंड आ रहा है, तो उसको उसका मतलब पहले संज्ञान यानी उनको पहले MHA यानी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स या फंड के फंड, इस फंड को मंत्रालय के मतलब उसको नोटिस करवाना जरूरी होगा कि हाँ यहाँ से एक जो पैसा आया है पहले उसके बारे में अनुमति लेनी होगी हमसे, तब जाके उसको मंजूर मंजूरी दी जाएगी, वरना उसको कोई मंजूरी नहीं दी जाएगी। अब यहाँ पर जितने भी ये जो इस लिस्ट के अंदर डाले गए हैं, ये जो हैं अधिकांश जलवायु परिवर्तन हो गए, पर्यावरण और बाल अधिकारियों के अधिकारों के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। अब देखिए जलवायु परिवर्तन या पर्यावरण के ये क्या करते हैं, ये पर्यावरण वाले कुछ ऐसे होते हैं कि हमारे देश में कोई भी अगर डेवलपमेंट का काम चल रहा होता है तो इनका काम ही यही होता है कि जहां डेवलपमेंट का काम चल रहा है वहां पर पर्यावरण का मुद्दा उठा दो और उस डेवलपमेंट के काम को वहां पर रुकवा दो। तो यहाँ पर ये इस तरीके के काम भी करते आ रहे हैं डेवलपमेंट में। ऑब्वियसली देखिए कोई भी देश किसी भी दूसरे देश को आगे बढ़ता हुआ देख नहीं सकता। ये आप अपने ही अपने ही लोकल या फिर कहें कि अपने ही नेबरहुड में देख लीजिए, क्या आपको कोई आगे बढ़ता हुआ देख पाएगा? आपके माँ बाप के अलावा कोई और आपको नहीं देखना चाहेगा कि अपना बेटा, जो उनका जो साथ का जो कोई लड़का है, कोई बेटा है, तो वो आगे बढ़े। सिर्फ माँ बाप ही हैं जो उसको आगे बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं, लेकिन पड़ोसी कभी नहीं देखना चाहेंगे। पड़ोसी तो यही चाहेंगे कि उनके उनको मतलब रोटी तो हजम तब होगी कि सामने वाला फेल हो गया, भले खुद की कुछ भी उनको कितनी आफत आई हुई हो, लेकिन सामने वाले को कुछ भी करने नहीं देना। सेम टू सेम यही हाल इन NGOs का होता है, या फिर ये कहें जो ये NGO है ये दूसरे देशों के द्वारा प्रमोट ही इसलिए की जाती है कि जाकर इस देश में आप जाकर जो विकास हो रहा है, जो डेवलपमेंट हो रहा है, वहां पर आप जाके टांग अड़ाइए, उनको रोने मत दीजिए, उनको रोकिए उन चीज़ों को। तो ये चीज़ें हैं, क्लियर। अब यहाँ पर FCRA 2010, अभी इस चीज़ को समझते हैं क्या हुआ, चल रहा है ना, अरे कहाँ गया, अरे ये रहा, एक मिनट, इसको भी ना दौरे पड़ रहे होते हैं। देखिए ये जो foreign funding of person, foreign funding of person in India is regulated under FCRA act, मतलब इसको रेगुलेट किया जाता है फॉरेन फंडिंग को FCRA के तहत, और जो इसको लागू किया गया था वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा लागू किया गया था। देखिए दोनों चीज़ें इंग्लिश और हिंदी दोनों में लिखी हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि मुझे हिंदी में थोड़ा बहुत उनका मीनिंग नहीं पता होता, इसलिए मैं साथ ही साथ इंग्लिश में भी लेके आ जाता हूँ, या फिर मुझे बोलने में थोड़ी सी होता है ना कि मुझसे बोला नहीं जा रहा तो उसको मैं इंग्लिश में रख लेता हूँ वहाँ पर, ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो जाए। क्लियर। अब देखिए अब क्या हुआ, कोई भी व्यक्ति है या फिर कोई भी NGO है तो उसको क्या है कि अगर उसके पास FCRA एक लाइसेंस है तो वो इस गृह मंत्र मतलब कि MHA यानी मिनिस्ट्री ऑफ Home Affairs की अनुमति के बिना ही विदेशी योगदान ले सकता है, यानी पैसा ले सकता है। लेकिन उसकी जो सीमा है वो पच्चीस हज़ार रुपये ही है, यानी इससे ऊपर मतलब इससे कम ही रुपये लेना है, इससे ऊपर नहीं लेना है। क्लियर। और ये साफ बताता है कि अगर ये अधिनियम में ये साफ बोला गया है कि अगर जो भी धन प्राप्त कर रहा है अगर उसने इसका पालन नहीं किया, ऑब्वियसली FCRA के अंदर कुछ रेगुलेशन है, अगर वो रेगुलेशन के अकॉर्डिंग या उस प्रोविजंस के अकॉर्डिंग ही चलना है, नहीं चलोगे तो भाई तुम्हारा FCRA लाइसेंस रद्द कर दिया जाएगा। तो ये बात बोलेगी है। अब यहाँ पर कहा गया है कि प्रत्येक पाँच वर्ष में जिस भी NGO ने मतलब कि हाँ रजिस्ट्रेशन करवा रखे, हर पाँच साल में फिर से वो रजिस्ट्रेशन कराएंगे। और यहाँ पर एक चीज़ ये भी है कि अगर पैसा जिस चीज़ के लिया जा रहा है ना, उसका तुम उस पैसे का यूज़ उसी काम में करना है, ना कि किसी और चीज़ में लगाना है, उसका भी ध्यान रखा जाएगा। साथ ही साथ पैसा किन चीज़ों के लिए लिया जा सकता है, देख तो एक तो सामाजिक यानी सोशल, शैक्षिक यानी एजुकेशन, धार्मिक यानी रिलीजियस, आर्थिक यानी इकोनॉमिक, सांस्कृतिक यानी कल्चर, इन चीज़ों को बढ़ावा देने के लिए या इनको सुधारने के लिए पैसा बाहर से मंगवाया जा सकता है। अब क्या हुआ, विधेयक आया 2022, इसमें क्या कहा गया, विदेशी अंश दान स्वीकार करने पर रोक लगाई जा रही है। अधिनियम लोक सेवकों, जो थे कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं वो तो विदेशी धन ले ही नहीं सकते, मतलब विदेशी से मतलब NGO चला रहे हैं तो कहीं सोच रहे हो कि हम बाहर से मंगवा लेंगे, नहीं, वो नहीं ले सकते। कौन कौन से लोक सेवक में, वे सभी जो सरकार की सेवा में या वेतन में पर कार्य रहते हैं या जिनको लोक सेवा के मतलब सरकार की तरफ से पैसा मिल रहा है, तो वो भाई वो पैसा नहीं मंगवा सकते बाहर से। सिंपल सी बात बोली गई है। दूसरी ये बात बोली गई है कि अगर आपको बाहर से पैसा मिला है, अगर आप रजिस्ट्रेशन, आपका अगर रजिस्ट्रेशन है ही नहीं तो आपको वो पैसा नहीं ट्रांसफर किया जाएगा। क्लियर। अब साथ ही साथ अब जो आपने अगर रजिस्ट्रेशन कराई तो रजिस्ट्रेशन के लिए एक आधार जरूरी है। आधार कार्ड जो आईडी कार्ड मतलब कि एक नंबर जो है वो एक इंपॉर्टेंट कर दिया गया है। आधार संख्या जो है वो अनिवार्य बना दी गई है। वो कोई भी हो, जो उस NGO को चलाने वाला जो डायरेक्टर हो, चाहे वो उसमें काम करने वाला एम्प्लॉय हो या जिसको भी वो फॉरेन फंडिंग मिल रही हो, उन सब के आधार संख्या अनिवार्य है। एक दूसरी बात यहाँ पर है, इस जो 2020 में जो बात बोली गई है कि FCRA अकाउंट में केवल स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ही आपको वो धन मिलेगा और जिसको गवर्नमेंट कहेगी कि हाँ इसी बैंक में मिलेगा, इसी शाखा में मिलेगा, तो आपको उसी में जाकर अपना खाता खुलवाना पड़ेगा। क्लियर। दूसरा, ये प्रशासनिक उद्देश्यों के लिए विदेशी अंशदान में उपयोगी में कमी, मतलब कि आपको जो सौ पैसा मिल, सौ रुपये मिल रहे हैं तो सौ रुपये में बीस रुपया आप अपने लिए खर्च कर सकते हैं, बाकी अस्सी रुपया जो है वो उसी काम में जाएगा जिस काम के लिए वो मंगवाया गया है। पहले जो सीमा थी FCRA twenty twenty, दो हज़ार दस में ये पचास परसेंट थी, आज की डेट में भैया ये ट्वेंटी परसेंट ही है, वो आप अस्सी, बीस प्रतिशत ही आप अपने लिए यूज कर सकते हो, अस्सी परसेंट आपको जो ये पांच काम है ना, सामाजिक हो गया या फिर एजुकेशन हो गई या फिर कहें कि इकोनॉमिक हो गई या रिलीजियस हो गई, कल्चर हो गई, तो इन चीज़ों में आपको वो पैसा लगाना होगा। क्लियर। दूसरी चीज़ ये है कि अगर गवर्नमेंट कहेगी कि आपको अपना FCRA लाइसेंस सरेंडर करना है तो आपको सरेंडर करवाना पड़ेगा, तो ये चीज़ होगी। अब इससे मुद्दे क्या आ रहे हैं, देखिए कई चीज़ें इसके सामने आई है FCRA को लेकर। कहा गया है कि ये काफ़ी चीज़ों में टांग अड़ा रहा है या फिर हमारी आज़ादी को छीन रहा है, तो उसको हम देख लेते हैं। कहा जा रहा है कि FCRA में, FCRA भारत में जो कार्य कर रही हैं, जो NGO है, वहाँ पर जो धन प्राप्त कर रही हैं, उनके जो धन प्राप्त कहाँ से कर रही हैं विदेशियों को, उनको तो कंट्रोल कर रही है। कंट्रोल क्या कह के कर रहा है? कंट्रोल ये कह के कर रहा है कि वो राष्ट्र के हित में नहीं है या फिर उनका जो उपयोग है वो एक तरीके से गैर कानूनी अलग गलत गतिविधियों में उसका यूज़ किया जाएगा, तो इस करके वो उनके ऊपर प्रतिबंध लगा रही है। अब सरकार ने ये साफ बोला है कि अधिनियम में यह भी कहा गया है कि सरकार अनुमति देने से इनकार कर सकती है अगर उसको लगेगा कि NGO में, NGO को जो मिला जो दान है या जो पैसा है वो सार्वजनिक हित या राज्य की आर्थिक हित, मतलब कि जो इकोनॉमिक है, जो उस हित को मतलब गलत प्रभाव उसके ऊपर डालेगा, तो यहाँ पर NGO जो ये NGO को जो लाइसेंस मिला उसको रद्द किया जा सकता है। अभी यहाँ पर क्या है, एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये है कि सार्वजनिक हित यानी जो पब्लिक इंटरेस्ट या फिर जो इसको कैसे डिफाइन करेंगे, इसकी कोई डेफिनेशन नहीं है, इसका कोई मार्ग, इसकी कोई गाइडलाइन नहीं दी गई है। क्लियर। अब FCRA के प्रतिबंधों का संविधान के आर्टिकल नाइनटीन वन ए, नाइनटीन वन सी, यहाँ पर इनको बहुत बुरी तरीके से प्रभाव डाल रहा है, इनके ऊपर बहुत गहरे प्रभाव डाल रहा है। देखिए FCRA restrictions have serious consequences on both the right to freedom, rights of rights of freedom of freedom of speech होगी, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन एसोसिएशन यानी संघ बनाने की स्वतंत्रता, इनके ऊपर वो एक तरीके से बहुत सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज हैं, बहुत गंभीर इनके ऊपर प्रभाव पड़ रहे हैं जो इन्होंने इतने नियम ला के रखे हैं। अब यहाँ पर क्या है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, right of freedom of speech होगी या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होगी, उनके ऊपर बहुत गलत प्रभाव पड़ रहा है। गलत प्रभाव क्या पड़ रहा है, देखिए कुछ राजनीतिक समूह हैं ऐसे जिनको अगर बाहर से पैसा मंगवा रहा है तो उनको तो अनुमति मिल रही है, लेकिन कुछ ऐसे हैं जिनको अनुमति तो सरकार चाहेगी तो देगी, नहीं चाहेगी तो वो नहीं देगी, जिससे एक तरीके से गवर्नमेंट की छवि खराब हो रही है और गवर्नमेंट जो है अपने पसंदीदा लोगों को ये FCRA लाइसेंस पकड़ा रही है। दूसरी बात ये है, NC, NGO ने अगर कोई भी चीज़, जो भी NGO है उसने अगर कोई भी बात ऐसी बोल दी जो सरकार के खिलाफ थी या फिर सरकार की आलोचना कर दी, तो भाई इनको अपनी सावधानी बरतनी पड़ जाती है कि यार हमने आज गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ बोल दिया तो गवर्नमेंट अब हमारे पीछे पड़ जाएगी, हमारा सारे अकाउंट फ्रीज कर देगी, जिसके चलते इनके अस्तित्व को खतरा आ जाता है। अब कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि अगर देखिए NGO ने कोई बात बोली, अब FCRA ने कहा वो तो भैया हमारे नॉर्म्स यानी हमारी कंडीशंस के विपरीत है, हम कहेंगे कि वो जनहित के खिलाफ है, यानी कहेंगे कि वो पब्लिक इंटरेस्ट के खिलाफ है, तो पब्लिक इंटरेस्ट का नाम लेकर आप हमारी बात को दबा सकते हो, तो इससे तो हमारी सेल्फ सेंसरशिप का निर्माण होता है, यानी हमें ही हमारी आवाज़ को दबाना पड़ जाएगा।
एक ऐसे ही एक मामला आया था पब्लिक इंटरेस्ट को लेकर, जहां पर ये चीजें स्पष्ट ही नहीं थी कि पब्लिक इंटरेस्ट कहेंगे किसको, किस बातों को आप पब्लिक इंटरेस्ट के नाम पे लेके आएंगे, जनहित के लिए कौन सी चीजें सही हैं, कौन सी चीजें सही नहीं है, किसको कहेंगे। तो इसके तहत श्रेया सिंघल वर्सेस भारत यानी इंडियन यूनियन 2050 का एक मामला हुआ था, जिसके अंदर सर्वोच्च न्यायालय ने सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम धारा 66 ए को रद्द कर दिया गया था। इनके खिलाफ ये मामला था, इनको धारा 66 को रद्द करते हुए कहा था सर्वोच्च न्यायालय ने कि आपने इस अधिनियम का इस्तेमाल बिना वजह के कर लिया है, आप आ, किसी की आज़ादी को छीनने का मतलब कि उनकी आज़ादी को, उनकी अभी उनकी एक्सप्रेशन को आप दबाने की कोशिश कर रहे हो, क्योंकि आपने बस सीधा ही कहा कि वो पब्लिक इंटरेस्ट के खिलाफ है और आपने उनके ऊपर एक ऐसा इल्जाम लगा दिया जो नहीं लगाना चाहिए था। क्लियर। अब इसके अलावा कुछ और चीज़ें जो हैं कि एक तरीके से यूनि एक यहाँ पर है universal declaration of human rights, कहा गया है कि इसके अंदर ऐसे नियम हैं जो universal declaration of human rights के खिलाफ है, जो जिन अगर इनका उल्लंघन हो रहा है तो सीधा तौर पे मानव अधिकार का यानी ह्यूमन राइट्स का उल्लंघन हो रहा है। जैसे इनकी आवाज़ दबाने की कोशिश की जा रही है, इनको काम करने की करने नहीं दिया जा रहा, तो एक तरीके से ये बोला जा रहा है। अभी क्या हुआ, अप्रैल 2016 में यूएन के अंदर एक special rapporteur on the rights to rights to freedom and of peaceful assembly and of association के कुछ अधिकारों अधिकारियों ने आ, क्या किया, इसका FCRA का आ, इसका विश्लेषण किया, FCRA 2010 यानी 2010 का कानूनी विश्लेषण किया और उन्होंने कहा कि FCRA के तहत ये जो आप बोल रहे हो ना पब्लिक इंटरेस्ट और आर्थिक हित, इसके नाम पर जो प्रतिबंध लगा रहे हो वो सही नहीं है, वो फेल हो रहे हो आप उसके अंदर सही ढंग से प्रतिबंध लगाने में। और जो इसके अंदर शर्तें बोली गई हैं ना कि जनहित के लिए ये चीज़ें नहीं है यानी पब्लिक इंटरेस्ट, वो अस्पष्ट हैं। आपने वो अपने राज्यों को इतनी ज़्यादा पावर दे रखी है कि वो अपने मन माने ढंग से कानून बनाकर इन NGO को काम करने नहीं दे रहे। देखिए, माना कि गैर जो सरकारी संगठन है अगर वो भ्रष्ट हैं तो उनको पकड़ा भी जाए, लेकिन जो पब्लिक इंटरेस्ट है आप उसका नाम ले रहे हो उसको कम से कम स्पष्ट तो किया जाए ना। क्लियर यहाँ पे। अब आगे की राह क्या होनी चाहिए? आगे की राह ये है कि देखिए अगर जितने ज़्यादा रेगुलेशन लगाए जाएंगे तो ये जो NGO हैं अपना काम जो कर रही हैं उनको काम उनका काम हो नहीं पाएगा। ये बहुत सारी हेल्प करती हैं। देखिए कुछ NGO ऐसी हैं जो ऑब्वियसली हेल्प करती हैं, जहाँ पर सरकार नहीं पहुँच पा रही है वहाँ पर ये जाकर एक ग्रो मतलब कि ग्रो क्या कहते हैं उसको, ज़मीनी लेवल पे, मैंने यहाँ पे लिखा था वो शब्द मुझे याद आ नहीं रहा, ग्रास लेवल बोलते हैं या रूट लेवल बोलते हैं, पता नहीं रूट लेवल होता है शायद, ऐसे कुछ होता है शायद, मैंने यहाँ पर लिखा था वो शब्द। कुछ कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो दिमाग में मतलब आ नहीं पाते, उसको पता होता है कि बोलना कैसे हो, बोलना ही पता होता तो बोल ही देता मैं। खैर ज़मीनी यहाँ पर क्या आ गया, हाँ ये रहा, ये रहा। ज़मीनी स्तर पर जहाँ पर सरकारी योजनाएं नहीं लागू हो पा रही वो इनको लागू करने में बहुत हेल्प करवाते हैं। जैसे कि यहाँ पर लॉकडाउन लगा था तो इन्होंने NGO ने काफ़ी हेल्प भी की थी, जहाँ सरकार नहीं पहुँच रही थी, पहुँच पा रही थी, ये पहुँच पा रहे थे, या फिर जहाँ पर बाढ़ आई थी तो वहाँ पर NGO वहाँ पर पहुँच गई थी लोगों का हेल्प, लोगों की हेल्प करने के लिए। तो काफ़ी चीज़ें हेल्प करती हैं ये चीज़ें। क्लियर कि आप अगर इनके ऊपर जितने कानून लगाते चलेंगे या फिर जितने इनके ऊपर नियम बनाते चलेंगे, जिससे क्या होगा कि जो बाहर की जो संस्थाएं हैं यहाँ पर कुछ काम कर रही हैं सही ढंग से, उनको काम करने में दिक्कत आएगी। तो उससे क्या होगा, उनको हतोत्साहित यानी मोटिवेट नहीं होंगे, डीमोटिवेट हो के चले जाएंगे यहाँ से। तो ये बात बोली गई है, तो थोड़ा बहुत इनको सही रखने की ज़रूरत है। तो ये था आज की ये विश्लेषण कि FCRA लाइसेंस रद्द किया जा रहा है NGO का, तो इसके बारे में। तो आप लोगों को अगर पीडीएफ चाहिए तो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम को, तो जाकर वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.